इसमें वन बी एच के और टू बी एच के दो टाइप का PROPERTY है और इसमें जोड़ी जोड़ी का भी अगर आप बड़े FLAT के शौकीन हैं तो वन वन का जोड़ी भी अवेलेबल है और टू टू का जोड़ी भी अवेलेबल है। वन बी एच के का carpet area approximately four fifty and two B H K का कारपेट एरिया सिक्स फिफ्टी, दो टाइप में है। जी प्लस ट्वेंटी नाइन यानी thirty slab thirty storey tower आएगा इसमें। और लोकेशन इसका बहुत प्राइम है, रामदेव पार्क मेन रोड से कनेक्टेड है, हार्डली बीस तीस सेकंड में पहुंच जाते हैं। यहाँ पे एक बढ़िया अगर बगल में ही देखें तो बड़ा ये बना चर्च बना हुआ है, साथ ही साथ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का गार्डन बना हुआ है। और यहाँ का एक अट्रैक्शन पॉइंट ये है कि ज़्यादातर हिंदू लोकेलिटी के लोग हैं इस पूरे बिल्डिंग में। और CHHEDA डेवलपर जो हैं इन्होंने काफ़ी सारा काम किया है, जैसे MIRA ROAD में आप देखें तो पूनम गार्डन में, arena one two three, Shanti garden में, प्रेम नगर और, और भी कई जगह इन्होंने बोरीवली कांदीवली में कई बिल्डिंग इन्होंने बनाया है। कहीं पे भी इनके कस्टमर अनसेटिस्फाइड नहीं है, सब जगह कस्टमर इनके सेटिस्फाइड हैं, खुश हैं। इसके लिए मैं इसका प्रमोशन कर रहा हूँ कि ताकि आप भी इसमें इन्वेस्टमेंट कर पाएँ और ले पाएँ। आइए मैं आपको PROPERTY दिखाने जा रहा हूँ ना, फ़िलहाल मैं टू बी एच के दिखा रहा हूँ। ये एक सैम्पल FLAT है, एक डेमो FLAT है, ताकि हर एक डेवलपर का रहता है कि एक फर्नीचर करने के बाद आपके FLAT में क्या स्पेस मिलता है, कितना का यूजेबल मिलता है, वो आप देख के समझ पाएँ। इसके बाद मैं आपको वन बी एच के दिखाऊंगा, एज it is जो डिलीवरी करेंगे वो मैं दिखाऊंगा, वो अभी आप देख के समझ जाएं कि क्या आपको डिलीवरी मिलेगा। तो पहले इसका फर्निश्ड सैम्पल FLAT देखते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं कि एल टाइप में इन्होंने टू बी एच के का जो सिक्स फिफ्टी कारपेट एरिया है, एल टाइप में इसका लिविंग डाइनिंग है। इस तरफ इसका डाइनिंग हॉल दिया हुआ है और इस तरफ इसका लिविंग एरिया दिया हुआ है। Height same as it is आपको मिलने वाला है। यहाँ पे आपको टीवी यूनिट का प्रोविज़न आएगा, सोफ़ा का प्रोविज़न आप यहाँ पे कर सकते हैं, ये आप देख सकते हैं। अभी मैं एक बार विंडो के साइड से आपको दिखाता हूँ कैसे क्या आने वाला है। विंडो के साइड से इसमें बालकनी कंसेप्ट नहीं दिया हुआ है, बट हॉल इतना बड़ा है कि इसमें आप फ्रेंच विंडो करके या हाफ विंडो करके बालकनी का टाइप आप कर सकते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं ये पूरा लेंथ है और इधर आपको ये एल टाइप में डाइनिंग का एरिया दिया हुआ है। दूसरे यहाँ पे आप करीबन सात से आठ चेयर का डाइनिंग बना सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने अलग से एक स्टोरेज रखा है, ये अगर आप नहीं रखते हैं तो डाइनिंग टेबल का एरिया आपका बड़ा हो जाता है। और अभी मैं दूर से थोड़ा किचन कवर करता हूँ कि किचन किस टाइप का। आप देखें सामने बिल्कुल डाइनिंग के सामने ही किचन किया हुआ है और किचन का साइज, ये इसका गैस प्लेटफॉर्म, सर्विस प्लेटफॉर्म, अंदर ही इन्होंने वॉशिंग मशीन के लिए प्रोविज़न दिया हुआ है, टैब और इलेक्ट्रिसिटी के प्लग पॉइंट्स दिए हुए हैं। तो किचन का साइज भी आप देखें कितना ह्यूज और बढ़िया बनाया हुआ है। ये इसका फ्रिज का प्रोविज़न किया हुआ है, फ्रिज का रखने का। इससे जब आप आगे बढ़ते हैं तो आपको common washroom left hand side पे मिलता है। कॉमन वॉशरूम में भी एंड में आपको दिया हुआ है बाथ एरिया, उसके फिर बाद कमोड एंड लास्ट में स्टार्ट में आपको वॉश बेसिन दिया हुआ है। एक बार आप अंदर के साइड से देख लें, हाइट वगैरह जो सीलिंग का है वो एक बार आप देख लें। अभी मैं आपको दोनों बेडरूम दिखाता हूँ, एक तो कॉमन बेडरूम है, एक मास्टर बेडरूम है। सीलिंग की हाइट ये पैसेज का, उसके बाद राइट हैंड साइड पे इसका छः बाई छः का अगर आप एक बेड डालते हैं तो ये इसका कॉमन बेडरूम है। कॉमन बेडरूम भी आप देखें, साइड टेबल दोनों साइड रखने का जगह दिया हुआ है। बहुत ही बढ़िया स्पेस कवर किया है। नीचे बेड डालने के बाद भी, वार्डरोब डालने के बाद भी एक तीन तीन फुट का जगह आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको एक वार्डरोब का भी जगह बनाया हुआ है। तो इन्होंने ये बताने की कोशिश किया है सैंपल फ्लैट में कि आप इतना फर्नीचर करने के बाद भी एक अच्छा खासा खुला खुला स्पेस, ओपन स्पेस आपको मिल जाता है। इसके बाद मास्टर बेडरूम देखते हैं कि किस टाइप का है। मास्टर बेडरूम में आपको थोड़ा भी कहता हूँ, यहाँ से जब आप मास्टर बेडरूम के अंदर एंटर करते हैं, वॉल के अंदर ही आपको कवर्ड का एरिया दिया हुआ है। पहले तो आपको वॉशरूम मिलता है। वॉशरूम में भी आप देख सकते हैं यहाँ पे कैरोविट का प्लम्बिंग एसेसरीज यूज़ कर रहे हैं ये, और जिसकी फिनिशिंग आप देख के समझ सकते हैं कितना ब्यूटीफुल इन्होंने काम किया हुआ है। ये तो खैर फ्लैट है, एक्चुअल रॉ फ्लैट भी मैं आपको दिखाता हूँ जो आपको मिलने वाला है, जिस तरह का एमिनिटीज़। और यहाँ से आप बेडरूम का साइज देख सकते हैं, इसमें भी छः बाई छः का बेड डाला हुआ है और एक अच्छा खासा स्पेस आपको कवर होता है मास्टर बेडरूम में। विंडो के साइड से विंडो के साइड से आप देखें तो छः बाई छः का बेड डालने के बाद नीचे नीचे आपको चार फुट का स्पेस मिलता है। वार्डरोब आपको वॉल के अंदर ही फिट हो गया है। तो अभी वहाँ से मैं आपको टीवी का यूनिट दिखाऊं। अगर टीवी यूनिट देखें तो बीच में स्पेस मिलता है। यहाँ पे आप टीवी यूनिट के प्लग पॉइंट्स लगा सकते हैं। साथ ही साथ कोने में आप स्टडी टेबल रख सकते हैं। और ड्रेसिंग टेबल के तो मैंने आपको बात किया है जो बेड के अगल बगल में रहता है। तो ये पूरे 2BHK का जो एरिया था वो मैंने कवर किया। अब स्टार्ट से अंदर से पूरे फ्लैट का एक व्यू देखें तो आपको पता चले कि इसकी साइज। और वैसे भी CHHEDA GREENS का नाम काफ़ी अच्छा है, जहाँ जहाँ पे भी इन्होंने काम किया है बहुत ही सेटिस्फाइड कस्टमर हैं इनसे। ये तो मैंने आपको 2BHK का दिखाया है। अभी देखते हैं इसका 1BHK जो आपको एक्चुअल फ्लैट मिलने वाला है वो किस टाइप का रहेगा, क्या मटेरियल यूज़ करेंगे वो आप देख लें। यहाँ से आपका 1BHK का फ्लैट स्टार्ट होता है और जनरली आप देखें तो उस कॉर्नर से सामने से दिखाओ, ये इसकी स्ट्रेंथ आप देखें तो हॉल जिसमें बालकनी होती है उसमें लिविंग डाइनिंग को छोटा कर दिया जाता है। इसमें ये बालकनी नहीं दे रहे हैं तो लिविंग डाइनिंग को ही बड़ा कर दिया है। तो इसमें आप थोड़ा दो फुट के आसपास एक विंडो का डाल के और एक्स्ट्रा आप बालकनी बना सकते हैं। इतना बड़ा इन्होंने कवर किया है जगह। एक बार आप विंडो के साइड से देख लें कि क्या स्पेस कवर किया हुआ है पूरे का। और ये जो फ्लैट आप देख रहे हैं ऐसा ही आपको डिलीवरी मिलने वाला है जब आप PROPERty PROPERTY खरीदेंगे तो। अभी जो कंस्ट्रक्शन हुआ है इसका कुछ आठ से दस स्लैब बन चुका है जो टावर ये बेच रहे हैं। टोटल छः विंग का ये पूरा कॉम्प्लेक्स है। तो और बाकी दो दो टावर का भी ओपन नहीं किया है इन्होंने, अभी जो बेच रहे हैं उसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो जल्दी ही पोजीशन मिल जाएगा जो टावर अभी सेल करना है इनको। जब आप लिविंग डाइनिंग से आगे बढ़ते हैं तो पहले आपको राइट हैंड साइड पे इसका कॉमन वॉशरूम है। यहाँ आप देख सकते हैं स्टार्ट में आपको, एंड में आपको कमोड एरिया दिया हुआ है, बीच में आपको बाथ एरिया का प्रोविज़न किया हुआ है। उसके बाद स्टार्ट में आपको बेसिन इस तरह का, यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने प्लानिंग चेंज किया है। कहीं कहीं पे रहता है कि बीच में कमोड डाल देते हैं और उसके बाद जब आप आगे जाते हैं और आगे जाने के बाद फिर किचन की एंट्री है। इन्होंने ओपन किचन रखा हुआ है। यहाँ पे अगर आप वॉल डालते हैं तो आपको कवर्ड किचन हो जाता है। कवर्ड किचन होने के बाद आपको वन बी एच के के हिसाब से आप देखें तो काफ़ी बड़ा किचन दिया उन्होंने। गैस प्लेटफॉर्म, सर्विस प्लेटफॉर्म काफ़ी अच्छा दिया हुआ है और एंड में आपको वॉशिंग मशीन का प्रोविज़न भी किया हुआ है। जो विंडो के साइड से एक बार सीलिंग का हाइट वगैरह पूरा दिखा दो। यहाँ पे फ्रिज का स्पेस कवर किया हुआ है। इसके बाद मैं आपको लेके चलता हूँ मास्टर बेडरूम, देखते हैं कैसा है इसका। यहाँ से इसका मास्टर बेडरूम स्टार्ट है और राइट हैंड साइड पे इसका वॉशरूम दिया हुआ है। इसमें थोड़ा प्लानिंग इन्होंने चेंज किया है। एंड में बाथ एरिया दिया है और बीच में कमोड दिया है। और कॉमन में चेंजेस था कि उसमें एंड में कमोड एरिया दिया था इन्होंने। और जस्ट वॉशरूम के बगल में आपको वार्डरोब का जगह मिला हुआ है। यहाँ पे दो से ढाई फुट वार्डरोब का जगह दे दिया है। तो दीवार के अंदर जब वार्डरोब सेट हो जाता है तो आप देखें बेडरूम का एक अच्छा खासा स्पेस यहाँ से यूज़ करने को मिलता है। पूरा का पूरा बेडरूम आपका फ्री हो जाता है। अगर छः बाई छः का बेड आप डालते हैं तो जैसा आपने टू बी एच के के मास्टर बेडरूम देखा था, सेम आपको जगह मिलता है यूज़ करने के लिए। एक बार आप विंडो के साइड से देख लें सामने बेडरूम का क्या स्पेस दिया हुआ है।
इसके बाद मैं कंप्लीट करने से पहले बता दूं, कुछ भी और डिटेल अगर आपको जानना हो, समझना हो तो डिस्क्रिप्शन में मैं डिटेल डाल दूंगा, प्राइस का, साइज़ का, क्या एलिवेशन आने वाला है और पूरा बिल्डिंग किस टाइप का आएगा वो आप ऑलरेडी मॉडल में देख चुके हैं। साइज़ का मैं डाल ही दूंगा, प्राइस भी डाल दूंगा कि इसमें जो नेगोशिएबल, कितना नेगोशिएट होगा, स्कीम क्या होगा, क्योंकि मैं फाइनल प्राइस आपको ऑनलाइन नहीं दे पाऊँगा। हर एक डेवलपर के हायर मैनेजमेंट से ये अलाउ नहीं रहता है। तो आप मुझे फ़ोन करें PROPERTY ख़रीदने के लिए, या फिर प्राइसिंग डिटेल भी जानना हो तो भी आप हमें फ़ोन करें, उसमें हम आपको हेल्प करेंगे ख़रीदने के लिए भी, साथ ही डिटेल जानना हो तो उसके लिए भी। और अभी अंदर से आप वन बी एच के का किस टाइप का व्यू बनता है और कैसा फिनिशिंग देंगे वो आप देख लें एक बार। पूरा लिविंग डाइनिंग दिखा दो। तो ये मैंने दिखाया आपको CHHEDA GREENS by CHHEDA group। और कुछ डिटेल जानना हो तो डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर रहेगा, आप वहाँ से हमें फ़ोन ज़रूर करें PROPERTY ख़रीदने के लिए। दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।